देखिए आज हमें दिल्ली में मिड़कर भहन पर यहां पर कॉंग्रेस के जो कारे करता हैं पदाधी कारी हैं वो अपना प्रिदिशन कर रहे हैं चूंकि देश में जो बड़े निताइमी परक्ष के रहूल गांदी जी की सदस्तक निर्ष्ट कर दी गई है उसके बाद से जो कॉंग्रेसी है वो डेली ही अलगला जोया पर प्रिदेशन कर रहे हैं देखिए जो कॉंग्रेसी कारे करता हैं दॉक्टर उदित राज जी के निर्देशन में आज दिल्ली के मिड़कर भहन पर आंदोन कर रहे हैं मोदी हटाओ लोग तंदर बचाओ एसंग्ठित कामगार करमचारी कॉंग्रेस के कारेकरता पता दिकारी हैं स्वसर बड़ी बात है कि जितने कारेकरता विरोध करने के लिए आये हैं उससे ज्यादा यहां पर पुलिस तेनात कर दी गई है देखिए बड़ी संख्या में अर्चैनिक बल लगाए गए हैं और दिल्ली पुलिस भी त किया जा रहा है मोदी अडानी भाई-भाई देश बेसकर खाई-मलाई जैसे यह स्लोगन लिखे गए हैं जो तक्ति लिए हुए हैं करमचारी कॉंग्रेस के कारेकरता है तो आज दिल्ली में पुलिस चल रहा है तो पुलिस ने इनको बाहर नहीं जाने दिया है पुलिस तेनात कर दी गई है गेट पर बड़ी संक्या में कारेकरता आए हैं और यहां पर रोग दिया गया है काले कपड़ों में कांग्रेस कारेकरता जबरूत पुलिस कर रहे हैं देखिए फुदित राज जी को भी काले कपड़ा पहना जा रहा है मोधी अटाओ लोगतंतर बजाओ मोधी अडाने भाई भाई देश बेचकर खाई मलाई इस तरह के स्लोगन लिखे गए हैं कांग्रेस पार्टी आज का यह सत्याग्र, राहुल जी की जो सजा हुई है उसके खिलाफ में, उनका घर भी खाली कराने करनों कि दिया जा चुका है, अडानी के द्वारा लूप राहु कांधु जी ने साथ परवरी को अडानी की जूप का परदाफाथ समसब में किया, वो जो भार्ती जंता पार्टी के अमेले, जिसने फर्जी या गलत आधार को फाईयार दर्द सूरत में कराया था, वो आदमी भाई को पहले जाकर के रुकवा दिया था कि केस में चले और जैसे राहु जी ने परदानी के बारे में बोला, एक हटे के अंदर पूर्नेश मोधी, पूर्नेश मोधी जो बीजेपी का नेता है, जो शिकायद करता था हाई कोट से, अपनी अपनी केसम दुगा कर लिया, और तेजी से केस को चलाया गया, और रहु जीना ने गौर्फ दोटीण बाते लोग कहते हैं ये तो अधालत का फैसला है, अधालत का फैसला है ये जगा कोन है गजरात, घटना मुई ए करनाटक की, ये फ्या यार्दार्द कंदेवाला कोन है भीजेपी, केस को रुकवाने वाला कोन है, वही लोग, और जै इसे राहुल जी बोलते हैं, संसद में अडानी के खिलाथ केस चालू करा देता है, और फौरन सजा हो जाती है, तो मोधी राहुल गांधी जी से ही डरते हैं, और राहुल जी ने केवल भरस्ताचार की बात नहीं, गरीभों, मजलुमों, महिलाओं के लिए हमेशा आवाद उठाई है, जो 4000 किलो मीटर चले बेरोज़गारी महंगाई की खिलाब, देश में नफरत जो फैल गई है, उसके खिलाब की, अब राहुल जी की बात को सभी मानने लगे हैं, कल अर्विन के जरिवाल जी ने भी कहा, वो तो एक कदम और आगे चले बेरी, कि अडानी का पैसा नहीं, मोदी का पैसा है, हलाकी अडानी आउ मोदी में कोई फरक नहीं, वही काला धन का दुर्पियोग हुरा पूरे देश में चुनाओ जीत रहे, वो काले धन के उपर, राहुल जी ने हमला बोल दिया, तो ये लोग उतर आए, आज लोगतंत्र बचानी की बात, दोस्तों, यह नहीं कि मैं कांग्रिस का हूँ, यह हमारे चेर्मेन, मिरोध पवार जी, दिल्ली के चेर्मेन है, आप जरा सोचो, जब से मोधी आये हैं, कहीं नौकरी है, राद दिन नफरत, महंगाई कितनी बढ़ी है, यह सामने दिखता ने, लेकिन हिंदू मसलिम की आड में, बहुत लोग अभी भी भ्रमी था है, और सच पूछे, तो दलित है, पिछड़ा है, मुसलिम हैं महिलाएं हैं, ज्यादा प्रफावित हैं, नौकरी कहां मिले भी, बाइंक बेच दिया, बियसनल बेचा, रेल बेचा, बंदरगा बेचा, जहाजे बेचती, कोईला बेचती आ, कुछ छोड़ा नहीं जा रहा है, और देश की जो, को रोजगार देने वाला, मैसमी होती है, उसकी कमर तोड़ी है, यह दर्द राहुल जी को सीने में है, हमारी लडाई लड़ है, हमारी लिए, यह सवभाग की बात है, आज जब आप जाएं, यहां से, लोट के फिल, कहना, कि चलो एक बड़ा और भरना करते हैं, एक और बड़ा शत्या ग्रह करते हैं, लोग तंत्र की बचाने की लड़ाई, मेरी कट जाएगी, राहुल गादी जी की भी कट जाएगी, हम लोग उस वर्ग से, यानि खाने पीने की कमी तो नहीं है, लेकिन आप में से ज़्यादा तर लोग प्रभावित हों, देश की जंता मरें, आवाज दबाई जाएगी, त यह मत सोचना, की अपनी नेतागीरी चंकाने की लिए, ताहुल जी कर रह रहे हैं, या मैं कर रहा हूँ, या हम आरे साथी कर रहा हूँ, ये वास्तों में हमारे दिल की एक बात बड़े मुश्किल से आजादी मिली है बड़े मुश्किल से आजादी मिली है अगर बोलने की आवाद चिन गई तो मानव उपासू में कोई अत्त नहीं होगा पेट पालने के लिए हम नहीं बने हमारी एक आजादी है हमारी देखती है राउब गांदी जी जैसा एक और मामला मौम्मद फैजल अब लक्षदीज पे अमपी का है उनको सजा मिली उन्होंने इस्टिक कराया लेकिन फिर भी लोगसवाय स्पीकर ने उनको बरकास कर दिया आज अपने आप उनको बहाल कर दिया तो कुछ तो डरे हैं आप जितना ज़्यादा सडको पर निकलोगे वतना ही आपकी जीत होगी और सब्ता में एक दिन आधा दिन निकाल देना दिन में घंटे आधा घंटे निकाल देने से आपके रोजगार में आपके आराम में आपके घर पर कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन देन को बचा सका को बात करते हुए बिराम करूगा कोई सवाल होगा मैं जवाब दूँगा और इसके बाद एक तो इसकी कर अगर बच गये हैं अभी डाक्टर रोम सुदा जी आये हैं उनका ओजेश्वी भासर के बाद इसका समापन हम कर देंगे क्योंकि हम तैयारी मार्च के तरफ से मार्च करने के लिए आये हैं सब्सक्राइब तो अचानक हमने बजला है उस दियाद से हमें दो बजे तक डेड़ बजे तक ही चला सकते हैं तो धन्वाद कोई सवाल है सर एक सवाल मेरा लोक्तांत्रिक तरीके से चुना हुआ एक सांसत लोक्त्रिय सांसत का अंग्रेश का अलोक्तांत्रिक तरीके से सस्पेंट कर दिया जाता है इस मुद्धेपश यह संभाई दाने की मुद्धाय वीपक्ष केतना आपके साथ ख़़ा है वीपक्ष ख़़ा ही ख़़ा है यह न्याय हमारे ही साथ नहीं हुआ वीपक्ष के साल में भी 18 वीपक्ष की पार्टियां एक साथ आच चुकी गए नियाम क्या जी वांटरू अच्छा अच्छा बस तो आप पांच में रूप तो कि कुछ हमारे प्रमुक वक्ता रहता है डाक्टर ओंसुदा जी आप अपने अपनी बात रख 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 तो किके वने बच्छपन से संग्रश किया है कमिशनर रहे रहे हैं और आज यहाद यहाद अच्छा है बहुत फारी सख्तियां देखिए हैं उन्हें तो इसलिए यह हमें भी सिखाते हैं जब आप साथियों क्या सामना करोगे तो भी आप कुछ पाओगे आज हमारे अगर में रहन जी की सदस्या चीनी गई हैं बंगला खाली करने के लिए कहा जाता हैं आप देख लिजे कितनी बड़ी बिंदा बाती हैं इसलिए यह गांदी परिवार पर हमला पर हमला पर हमला कर रहे हैं साथियों मगर हमें गट के रहना हैं मजबूती से हमारे पास बहुत ताकत है मगर जब हम एक होके रहेंगे तब हम से कोई जीत नहीं सकता है कल दिली के सियंग मानिय के इल्वाल जी ने भी बहुर लगाई हैं देश का प्रदान मंत्री चोर है ये अधानी का पैसा नहीं है ये खाली अधाउट अधानी का है पैसा तो प्रदान मंत्री ची का है किनके अपने आप को पिखाना है कि मैं तो सफेद हूँ मेरे उपर कोई दाद नहीं इसलिए हमारे मानुए रहो जी में ये आवाज उठाई सदर ये और उनका वो बंग कर रहे हैं उनसे सदस्या चीने जा रही है उनसे बंगला चीना जा रहा है नगर मानुए हमारे रहो जी इन चीजों से तर नहीं रहे हैं उन्होंने कह दिया उन्होंने कहा मोदी जी आप मेरे बंगला चीनली जी आप मेरे बंगला चीनली जी मैं उस ठांदा हूँ, जिसने अपने बाद को शहीर दिया, जिसने अपनी दादी को दिया और मैं भी जाहू आए अपने देश वाध देश वासन के लिए मुझे कोई चिर्प आ रा नहुद गांदे, इनावाद, भॉल्याद गांदे, इनावाद, पढगे सहाँ, इनावाद, उचित्राजी, इनावाद. इसलिए साथियो, हमें कांग्रस और चांग्रस को सबस्या, जितने भी हमारे लोगर हैं, उन से कंदे से कंदा मिलके चलना है. हम कमज़ूर मत समझना आपको, हम कमज़ूर नहीं हैं, साथियो, मगर हमें ये तोड रहे हैं, मगर हमें तोड़ना नहीं, हमें चुड़ना हैं. अधिया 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 अधिय आप देख लिज़ें, जिस एयरोट से आप सब्सक्राइए है, वो कांग्रेस की देहन हैं, जिस रेल्वेस से आप सब्सक्राइए वो कांग्रेस की देहन है जिस क wow tortilla से हमारा बच्चा वैट की बढनता है, हो हमारे मामीनियरा की हुटाइनी जी की दियुंए?